वित मंत्री की पिटारे से निकले गरीब किसानों के लिए अच्छे दिन नमस्कार मैं हूँ आरती चौधरी और आप देख रहे हैं S.C.N.U आंतरिम बजट की शुरुवात हो चुकी है मोधी सरकार का इरादा यही रहेगा कि इस बजट से लोकसभा चुनाओं में वे अपनी जीत को मजबूत कर लेगा भारत में 55 प्रतिशत किसान जिनके लिए खेती ही आयका मुख्य सोथ रहे इन 55 प्रतिशत में भी 7 प्रतिशत किसान गरीब हैं जिनके पास 2 हेक्टियर से भी कम की जमीन है इन गरीब किसानों के लिए मोधी सरकार ने PM किसान योजना का एलान किया है इस योजना के तहट गरीब किसानों को प्रती वर्ष 6,000 रुपए सरकार अपने सरकारी खजाने में से देगे आपको बता दें ये 6,000 रुपए किसानों के बैंक खातों में 3 इंस्टॉल्मेंट में आएंगे यानि 2,000 रुपए 3 बार में हर साल दिये जाएंगे जिन किसानों के पास 2 हेक्टियर या उससे कम की जमीन है उनको इससे फाइदा मिलेगा पी-एं किसान योजना से 12 करोड किसानों को फाइदा होगा ये योजना 1 दिसंबर 2018 से शुरू है इस योजना के चलते 75,000 करोड रुपए सरकार ने साल 2019 और 2020 के लिए तैय किये हैं और साल 2018-2019 के लिए भी सरकार ने 20,000 करोड रुपए का ऐलान किया है अब ऐसे में देखना ये होगा कि गरी किसानों के लिए शुरू की गई ये योजना कलाव किसानों के साथ-साथ क्या लोकसभा चुनाओं में मोधी सरकार को भी होगा आपकी इस बारे में क्या रहा है कमेंट करके जरूर बताएं और जो दर्शक SCN News पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दमाना नप में धन्य वादो